हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं हूं रमन मिश्रा। स्वागत है आपका हमारे चैनल Pariksha Plus पर। दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं कुछ जॉब NOTIFICATION के बारे में जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आज ही ये वैकेंसी अभी आपको शाम तक अपडेट कर दी जाएगी। 13 दिसंबर से ये स्टार्ट हो जाएगी। इस वैकेंसी का आपका जो नाम है ये खण्ड_शिक्षा_अधिकारी परीक्षा है। खण्ड_शिक्षा_अधिकारी यानी एक तरीके से ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर इसको बोलते हैं। ये भर्ती बहुत दिनों से दोस्तों प्रस्तावित थी। इसके बारे में अभी मैं आपसे बात करूंगा, जो चर्चा करने वाला हूं। रिक्तियों की संख्या लगभग आप देख रहे हैं कि 309 पद हैं। 309 पदों की ये वैकेंसी इस बार जो है यूपीपीसीएस पहली बार करवाने जा रहा है। अपर पीसीएस से ये पहली बार वैकेंसी होने जा रही है। इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा कि अच्छा इसका काम क्या है। शैक्षिक अर्हता इसमें दिया नहीं, लेकिन मैं चर्चा करूंगा कि कहाँ, अ, कितनी होनी चाहिए, क्या होगी, ठीक है, और लगभग वही होने वाली है, आप ये समझ जाएं। अंतिम आज से ही ये आवेदन शुरू है, तो उससे पहले मैं इन तमाम जानकारियों पर चर्चा करने से पहले मैं कुछ खास बातें बता दे रहा हूँ। यूट्यूब का जो हमारा चैनल है, जॉब NOTIFICATION, अन्य चीज़ें जो है यूपीएसएससी की जो परीक्षाएं हैं उनसे संबंधित तमाम ऐसी चीज़ें हैं, ठीक है, हिंदी वगैरह, इन सभी के लिए इस पर तमाम लेक्चर दिए जाते हैं, लेक्चर पड़े हुए हैं। इसके लिए ये चैनल जरूर subscribe करें, बेल आइकन जरूर पुश कर लें। साथ ही साथ कुछ इन्फॉर्मेशन और आपके लिए जो बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, हमारा जो ग्रुप है फेसबुक का, वो जब ग्रुप्स में जाकर आप Pariksha Plus सर्च करेंगे या चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां से हमसे जुड़ सकते हैं सीधा। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पर बहुत सारे मटेरियल और अन्य जानकारियां दी जाती हैं, उसकी लिंक इसी में लगी है, आप वहां से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। 800 प्रश्नों की मैं श्रृंखला चला रहा हूं हिंदी की, UPSSC जूनियर असिस्टेंट 24 दिसंबर को लेकर के, उसके सारे लेक्चर इस पर पार्ट वाइज पड़े हैं और चैनल पर सभी की पीडीएफ पड़ी हुई है, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चैनल से जरूर जुड़ जाएं। बाकी अन्य इंफॉर्मेशन जो होती है वो सब कुछ यूट्यूब पर मिलती है, तो यूट्यूब आपको जरूर subscribe करना है। तो देर ना करते हुए मैं शुरुआत करता हूं कुछ खास बातें जो खण्ड_शिक्षा_अधिकारी परीक्षा 2019 होने जा रही है। ये जो वैकेंसी आने जा रही है, इसमें क्या-क्या चीजें योग्यता होगी, क्या आपकी उम्र की योग्यता होनी चाहिए। उम्र तो आप जानते हैं 40 साल पीसीएस की सारी वैकेंसीज में होता है, लेकिन शैक्षिक अर्हता क्या होना चाहिए, ये सबसे बड़ा सवाल है। अभी पदों की संख्या 309 है जैसा कि आप देख सकते हैं, और 309 पदों में जब शैक्षिक अर्हता इसकी क्या होगी, इसके लिए मतलब बहुत सारी उम्मीदें आप लोग लगा बैठे हैं, तो मैं उस पर चर्चा करने जा रहा हूं सीधा-सीधा कि शैक्षिक अर्हता आपकी क्या होने जा रही है। ठीक है, सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊं कि खण्ड_शिक्षा_अधिकारी क्या इससे पहले वैकेंसी आई है या नहीं, तो 2-3 पॉइंट्स मैं आपके सामने रख रहा हूं। ये जो आपका पद है इस बार वाला, ठीक है, ये पद आपका 309 पद के समकक्ष है। ठीक है, ये बहुत पहले उधर मैं बता दूं जुलाई में ही इसका जो है अधियाचन शासन को भेजा गया था, वहां से सारी चीजें आई थी। तो अधियाचन के बाद जुलाई से लेकर के अब तक उस समय भी मिड नवंबर ये था, ठीक है, कि मिड नवंबर में ये वैकेंसी आ जाएगी। तो जैसा कि दिसंबर में आई है, मिड दिसंबर में, ठीक है, तेरह तारीख है यानी पंद्रह तक, तो ये इसको ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर बोलते हैं, ठीक है, तीन सौ नौ पद हैं। जुलाई में क्या हुआ था 2011 की अगर मैं आपसे बात करूं तो जुलाई 2011 में कार्डर रिव्यू, ठीक है, जैसा यूपीपीसीएस के ऑफिसर्स का कॉर्डर होता है, आईएएस का कॉर्डर होता है, तो उसमें जब रिव्यू हुआ था, ठीक है, तो उप विद्यालय निरीक्षक जिसको डीआई बोलते थे पहले, ठीक है, डिप्टी इंस्पेक्टर एक तरीके से, और प्रति उप विद्यालय निरीक्षक जिसको एसडीआई के तौर पर जाना जाता था, इन दोनों को मिलाकर एक नया पद सृजित किया गया कब, 2011 में, जिसको नाम दिया गया बीईओ ब्लॉक आपका एजुकेशन ऑफिसर यानी खण्ड शिक्षा_अधिकारी, ठीक, ये एक नया संवर्ग बना है, नया कैडर बना था, ठीक है। और उसके उसी समय क्या हुआ था, इससे पहले इसका ग्रेड पे वेतन जो होता था ये अट्ठाईस सौ रुपये था, लेकिन उसी समय इसको बढ़ाकर अड़तालीस सौ रुपये इसका ग्रेड पे वेतन किया गया है। तो ग्रेड पे इसका कितना है, अड़तालीस सौ रुपये है, ये दिमाग में रख लेना है आपको। दूसरी चीज, ये प्राथमिक और उच्च विद्यालय दोनों जो आपके होते हैं, प्राइमरी होता है और उससे अपर वाला जो होता है, ठीक है, उन विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को नियंत्रित करते हैं जो प्रिंसिपल होते हैं। तो इस वजह से इनका वेतन कम ना हो इसलिए इसको अड़तालीस सौ पे ग्रेड किया गया था किया गया था। और साथ ही साथ इनको राजपत्रित अधिकारी यानी गजेटेड ऑफिसर बनाया गया, उस समय, इससे पहले नहीं था, ठीक है। अब बात मैं कुछ और चीजें आपसे कर रहा हूं, इससे पहले ये वैकेंसी कब हुई थी ये भी जान लो, ठीक है, क्योंकि जरूरी है। अभी आप लोग सोचोगे कि अच्छा इसका हमें कहीं से वो मिल जाता, मतलब प्रीवियस ईयर पेपर, तो उसके बारे में भी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। पिछली बार 2006 में क्या हुआ था, लोक सेवा आयोग ने केवल स्क्रीनिंग टेस्ट कराया था, ठीक है, एक सिंगल स्टेज एग्जाम हुआ था और सिंगल स्टेज एग्जाम से ही इसने सब कुछ क्लियर कर दिया था। तो ये चीजें आपको दिमाग में रखनी है। दूसरी बात, इसमें क्या हुआ कि जब इसका जो है एक तो गेस्टेड ऑफिसर की पोस्ट हो गई, राजपत्रित अधिकारी हो गया, और साथ ही साथ वेतन जो था ये अड़तालीस सौ पे ग्रेड अब हो गया, तो इसको अपर पीसीएस से कराने का प्रस्ताव जा चुका शासन को और शासन ने फाइनल फाइनल भी कर दिया। अब मैं बता रहा हूं इसकी वर्किंग क्या होती है, इसकी कार्यप्रणाली क्या होगी, इसका कार्य क्या होगा, ठीक है। तो कार्य के बारे में बात करें तो उत्तर प्रदेश जो अपना राज्य है, इसमें जो प्राथमिक और उच्च विद्यालय स्तर में शिक्षा का प्रबंधन जो होता है, एजुकेशन का मैनेजमेंट होता है, ये बीईओ देखता है आपका, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर। देखो बीएसए अलग है, बेसिक शिक्षा अधिकारी जो होता है ये अलग है, ये दूसरी पोस्ट है, ठीक है। ये आपकी अपर पीसीएस के ही जरिए होती है। जब आप पीसीएस जैसे इस बार पंद्रह दिसंबर देने जा रहे हैं तो उसमें बीएसए की पोस्टें हैं, ठीक है, वो एक साथ आती है, लेकिन ये जो है ये दूसरा होता है। अच्छा, इसकी जो नियुक्ति होती है खण्ड शिक्षा_अधिकारी की, ये बीआरसी में होती है, ब्लॉक संसाधन केंद्र जो होता है ब्लॉक स्तर पर इसकी नियुक्ति होती है, ठीक है। आप जानते हैं आपका भी कोई ब्लॉक होगा, वहां पर इसकी नियुक्ति होती है। बीईओ क्या करता है कि जैसे जो अपने प्राइमरी हैं या अपर प्राइमरी हैं, इनमें fees, dress, mid day meal, ठीक है, किताबें, छात्रवृत्ति, इन सब का जो है निष्पादन के लिए जिम्मेदार है। यानी ये सब कैसे वहां वर्क कर रहे हैं, बच्चों को छात्रवृत्ति मिल रही, मिड डे मील क्या मिल रहा है, इन सब के लिए बीईओ ही जिम्मेदार होता है, ठीक है। और यहाँ इस समय देखें कि 400 से 700 अपने यहाँ सरकारी स्कूल हैं, निजी स्कूल हैं, ठीक है, तो उसमें के लिए बीसीओ या एबीएससी के मार्गदर्शन में बेसिक शिक्षा परिषद काम करता है अपने यहाँ, ठीक है। पहले इस पद को डिप्टी साहब बोला जाता था या एसडीआई बोला जाता था, लेकिन अब क्या हो गया है, खण्ड शिक्षा अधिकारी। अब देखो मैं कुछ और बातें कर रहा हूं, पदों की संख्या के बारे में बात करूं तो वर्तमान में अपने यहाँ अगर देखा जाए खण्ड शिक्षा अधिकारी के बीईओ के पद तो 1031 पद अपने यहाँ हैं विभिन्न ब्लॉकों में, ठीक है। लेकिन बीईओ के केवल 722 पद ही अभी तक केवल भरे हैं और 309 पद खाली हैं। इसीलिए ये जो विज्ञप्ति आई है यह 309 पदों की है। हो सकता है कि ये विज्ञप्ति अभी जो पद हैं ये पद बढ़ जाएं, ज़्यादा संभावना ये है क्योंकि ये पद बढ़ जाएंगे, ठीक है। अंतिम जो रिक्त सूचना है ये 2010 में प्रकाशित हुई थी, उसके बाद कोई वैकेंसी नहीं, यानी 9 सालों के बाद वैकेंसी आ रही है, 8 सालों के बाद, तो इसलिए इसमें पद अभी बढ़ेंगे, 100% है। कुछ और चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, जो ये आपका होता है एक तरीके से बीईओ, बीईओ की भर्ती से संबंधित कुछ और विवरण मैं दे रहा हूं, ठीक है। पद का नाम आप जानते हो, खण्ड शिक्षा अधिकारी, जिसको BLOCK EDUCATION OFFICER BEO बोला जाता है। दूसरी बात इसमें दोस्तों कि जैसे ये वैकेंसी आपकी मैंने बताया कि अपने यहाँ प्रदेश सरकार में 1031 पद हैं इस समय, पदों की संख्या 1031 है, ठीक है। उनमें 722 पर लोग काम कर रहे हैं, 722 पदों पर नियुक्ति है। और ये नियुक्ति क्या हुई थी, पिछली बार भी जब हुई थी, एक तो स्क्रीनिंग वाला हुआ था और दोबारा जब हुआ आ, कुछ पद जो इसमें थे वो सीधा सीधा जो है पदोन्नत से भरे गए थे, ठीक है। पदोन्नत के द्वारा कुछ पदों को भरा गया था, कुछ पदों को जो है स्क्रीनिंग टेस्ट के द्वारा भरा गया था। अब इसमें क्या होना है, दूसरी चीज, अब इसका वेतनमान की अगर मैं बात करूं, ग्रेड पे बात करूं, तो ग्रेड पे इसका मात्र अड़तालीस सौ है, ठीक है। पहले मैंने बताया कि अट्ठाईस सौ ग्रेड पे इसका होता था, तो अब ग्रेड पे बढ़ा करके इसका जो है कहीं ना कहीं अड़तालीस सौ रुपये कर दिया गया है। दूसरी चीज, अब इसमें सबसे बड़ी बात आती है कि शिक्षा योग्यता क्या होगी, ठीक है। तो ये मैं साफ तौर पर अभी जो आपकी कटिंग में है, कटिंग में उसने कहीं भी जिक्र नहीं किया है कि इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, लेकिन इससे पहले क्या हुई थी मैं उस बारे में चर्चा करूंगा और कहीं ना कहीं यही होने जा रहा है, ठीक है। तो जो लोग जैसे अभी इस पर, हाँ थोड़ी सी ये हो सकती है क्योंकि जो लोग स्नातक हैं, सिर्फ ग्रेजुएट हैं, बीए बीएससी बीकॉम बीटेक जो कुछ भी हैं, ठीक है, तो वो लोग डिमांड कर रहे थे कि इसकी योग्यता ग्रेजुएट रखी जाए और बीएड जो कंपलसरी इसके साथ होता था ये हटाया जाए। लेकिन अभी तक पीजी इसके साथ और बीएड की डिग्री जरूरी थी।
तो मेरे अनुमान से कहीं ना कहीं ये डिग्री होने जा रही है, ठीक है। फिर से पीजी होना चाहिए और पीजी के साथ बीएड होना चाहिए, ये जहां तक संभावना बन रही है। बहरहाल आपको शाम तक ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, लेकिन जहां तक आप मान के चलो कि ये रहने वाला है। हालांकि मांग चल रही है तो इस पर कुछ भी हो सकता है। आयु सीमा की अगर मैं बात करूँ, एजुकेशन आपकी जो है एज लिमिट की, तो ये 21 वर्ष न्यूनतम होता है, 1 जुलाई 2019 से ली जाएगी मेजरमेंट, और अधिकतम 40 वर्ष होता है, जैसा कि ये राज्य लोक सेवा आयोग करता है। अन्य चीज़ें अगर मैं बात करूं, ठीक है, इसमें जितने भी लोग हैं इसका ये जो स्टेज होंगे एक तरीके से प्री मेंस होगा, तो उसके बारे में अगर मैं बात करूं तो एग्जाम 3 आपके स्टेज में होने जा रहा है। स्टेज फर्स्ट जो होगा, ठीक है, इसमें प्रीलिम्स एग्जाम होगा, ठीक है। प्रीलिम्स होने के बाद जब आप इसको क्वालिफाई करेंगे, अभी तक जैसे पीसीएस के प्रीलिम्स में 2 पेपर होते हैं, एक सीसेट होता है, एक आपका पहला जीएस होता है, दूसरा सीसेट। इसमें यह संभावना है कि एक पेपर आपका प्रीलिम्स में हो जाए या दो भी कर सकता है, दोनों चीज़ें, क्योंकि स्क्रीनिंग टेस्ट में भी जो सीसेट जैसा पेपर होता है वैसा ही पेपर आया था। जो स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था, स्क्रीनिंग टेस्ट वाला जो मैं पिछली वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, तो उसमें एकदम नॉर्मल पेपर बनाया गया था जिसमें हिंदी अंग्रेजी सभी से संबंधित सवाल पूछे गए थे, ठीक है। तो इसमें कहीं ना कहीं हो सकता है ये जो आपका प्रीलिम्स एग्जाम है, प्रीलिम्स एग्जाम में एक पेपर कर सकता है जिसमें मतलब सब कुछ मिला ले, या दो पेपर हो सकते हैं, लेकिन आप ये मान के चलो कि मैक्सिमम एक पेपर जहां तक है संभावना होगी, ठीक है। एक पेपर होगा जिसमें हिंदी, अंग्रेजी, गणित, इन सभी विषयों से, भूगोल, आपका सामाजिक विज्ञान, इन सभी से संबंधित सवाल पूछेगा स्क्रीनिंग के। दूसरा पेपर इसका जो होगा कहीं ना कहीं जो आपका स्टेज 2 होगा, स्टेज 2 आपका मेंस के जैसा होगा, तो हो सकता है इसको डिस्क्रिप्टिव भी कर सकता है, लेकिन डिस्क्रिप्टिव अनुमान बहुत कम है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव होने के अनुमान कम है, जहां तक है ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव होने के अनुमान अभी बहुत कम है, ऑब्जेक्टिव भी हो सकता है, या हो सकता है एक आध पेपर जैसे इससे पहले मेंस होता था तो एक आध पेपर आपका डिस्क्रिप्शन के तौर पर कर सकता है। तीसरी स्टेज के बारे में अगर मैं बात करूं, जो स्टेज आपका थर्ड होगा, स्टेज थर्ड में कहीं ना कहीं इसमें आपका होने जा रहा है कि अब आपका इंटरव्यू होगा। स्टेज जो आपका थर्ड होगा वो इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो इंटरव्यू में आपका पर्सनैलिटी डेवलप जो है डेवलपमेंट टेस्ट होगा, इसमें तमाम चीज़ें होंगी। और जो फाइनल मेरिट बनने जा रही है, प्रीलिम्स जहां तक है क्वालिफाइंग होगा, मतलब एक ऐसा आ, सिर्फ निकाला जाएगा कि जिससे कि आप उसको मतलब उस क्राइटेरिया को जब आप क्रॉस कर ले जाते हैं तो आपको मेंस के लिए उम्मीदवार कहीं ना कहीं बनाया जाए। तो मेंस और इंटरव्यू, फाइनल सिलेक्शन कौन दिलाएगा? फाइनल सिलेक्शन आपका दिलाएगा मेंस और इंटरव्यू में आपके जो मार्क्स होंगे, ठीक है। कहीं ना कहीं 3 स्टेज की ये वैकेंसी होने जा रही है, तो फाइनल सिलेक्शन के लिए मेंस आपका होगा, ठीक है। तो दोस्तों तैयार रहना है तीन स्टेज के लिए। अगर ये ग्रेजुएट लेवल हो जा रही है, बीए बीएससी हो जा रही है तो बहुत अच्छा मौका सभी के लिए। अगर पीजी हो जा रही प्लस बीएड हो जा रही है, कोई बदलाव नहीं हो रहा है, तब भी जो लोग पीजी हैं और बीएड हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि 309 पद पहली बार इस वैकेंसी के द्वारा आ रही है, तो ये बहुत सुनहरा सुनहरा मौका है। बाकी अन्य चीज़ें मैंने बताया कि मेंस और इंटरव्यू दोनों मिलाकर कहीं ना कहीं इसका जो है इंटरव्यू तो तय है होना, ठीक है, क्योंकि अड़तालीस सौ पे ग्रेड की जॉब हो चुकी है और पीसीएस अपर से आ रही है, तो इंटरव्यू आप मान के चलो कि हाँ इंटरव्यू होगा ही होगा, ठीक। दूसरी चीज़ है प्री और मेंस वाला, प्री में हो सकता है कि स्क्रीनिंग टेस्ट में, जो मैं बार बार अब से कह रहा हूं कि स्क्रीनिंग टेस्ट में हो सकता है ये सारे सब्जेक्ट को मिला के फिर एक पेपर बनाए, ठीक है, उसको सिर्फ क्वालिफाई करना हो और फिर मेंस में आपसे कुछ ऐसा ऑब्जेक्टिव टाइप और डिस्क्रिप्टिव टाइप के भी पेपर ले सकता है। तो एकदम पूरी तरीके से तैयार रखें। बहरहाल शाम तक ये NOTIFICATION पूरा आ जाएगा। अन्य जो चीज़ें हैं इसमें, ठीक है, NOTIFICATION क्लियर होने के बाद एक बार मैं फिर से इस पर मिलूंगा, टीम फिर से Pariksha Plus आपसे मिलेगी और तमाम उन चीज़ों, अगर ग्रेजुएट हो जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, हम फिर से इन पर तमाम इनके बारे में चर्चा करेंगे, यानी चीज़ें चीज़ों के बारे में। स्क्रीनिंग टेस्ट आपका जो प्रीलिम्स एग्जाम होगा उसको लेकर क्या क्या चीज़ें हो सकती है, ठीक है, उनके टिप्स लेकर कुछ अन्य चीज़ों के बारे में हमारी टीम आपसे ज़रूर चर्चा करेगी। कुछ इंपॉर्टेंट बातें और, जूनियर असिस्टेंट अभी 24 दिसंबर होने जा रहा है। 24 दिसंबर को लेकर के 10 टेस्ट की हम एक सीरीज चला, चला रहे हैं। ये पूरी तरीके से यूपी ट्रिपल एस सी के लेटेस्ट बेस जो 2019 में पेपर हुए हैं उन पर आधारित है। टेस्ट हमारे पैनल ऑनलाइन पैनल पर होता है, वहां से देने के बाद ऑफलाइन आपको पीडीएफ पूरी संपूर्ण व्याख्या सहित मिलेगी, वीडियो सोल्यूशन सभी के मिल जाएंगे, साथ ही साथ कुछ मैं नोट्स इंपॉर्टेंट आपको प्रोवाइड कर दूंगा मात्र इतने में ही। कोई भी दिक्कत है इस नंबर पर कॉल करिए, व्हाट्सएप करिए nine four five triple zero six double zero seven पर, इस पर आप बात कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात, ए एस सी आर ओ आपका हाईकोर्ट में जो आर ओ की वैकेंसी है, इसके लिए भी हमारी team Pariksha Plus test series launch की है। छः टेस्ट हैं, एक डेमो टेस्ट है और बाकी पांच पेड हैं, और इन सारे टेस्ट के विद पीडीएफ सोल्यूशन साथ ही साथ इतने में ही आपको, सिर्फ इतने में ही हम आपको तो तमाम ऐसे मटेरियल भी उपलब्ध करा देंगे जो आपके इस एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों देर न करते हुए आप टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं दोनों, और साथ ही साथ चैनल को जरूर subscribe करना है। अन्य डिटेल्स शाम को मैं फिर से मिलूंगा, टीम Pariksha Plus आपके साथ फिर से होगी। मैं रमन मिश्रा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, धन्यवाद करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए एकदम खुश रहिए, प्रसन्नचित रहिए और मन लगाकर पढ़िए। धन्यवाद।